हेलो दोस्तों, मैं आपका भाई आनंद कुमार सिंह आ गया आपके लिए एक और गर्मा गर्म ज़बरदस्त tech news लेकर के। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Redmi की तरफ से आए हुए tech news के बारे में। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप अपना भाई का नाम जान लीजिए। मेरा नाम है आनंद कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल suryanandbhai। अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑल पे कर लीजिए ताकि मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए। Welcome back दोस्तों, आपका एक बार और स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल suryanandbhai पे। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Redmi की तरफ से आए हुए tech news के बारे में। Redmi की तरफ से जो न्यूज़ आ रही है वो है Redmi k40, जो कि इंडिया में लॉन्च डेट सामने निकल करके आ गई है। इंडिया में जो है Redmi k40 25 फरवरी को होने जा रही है लॉन्च। इसमें बताया जा रहा है आपको मिलने वाली है सबसे दुनिया की सबसे छोटी सेल्फी कटआउट, स्टीरियो स्पीकर और दमदार बैटरी लाइफ आपको इस फ़ोन में देखने को मिलने वाली है। पिछले साल जो फरवरी में लॉन्च किया गया था Redmi K30, ये उसी का सक्सेसर Redmi k40 बताया जा रहा है। Redmi k40 के अलावा इस सीरीज में Redmi k40 Pro भी शामिल हो सकता है। यह भी र्यूमर्स है, इसे कंफर्म नहीं किया गया है। वीबिंग ने बताया है कि Redmi k40 की जो शुरुआती वेरिएंट प्राइस है वो इंडिया में 34,000 से स्टार्ट किया जाएगा। Redmi k40 में आपको मिलने वाली है फ्लैट डिस्प्ले, जिस डिस्प्ले की रेजुलेशन जो है वो 1080 इंटू 2440 रेजुलेशन की पैनल इसमें बताया जा रहा है कि इसमें आपको मिल सकती है। और Redmi k40 में बताया जा रहा है कि आपको Qualcomm Snapdragon triple eight chipset processor दिया जाएगा। और बताया जा रहा है कि Redmi k40 में 33 वाट का फास्ट चार्जिंग भी सपोर्ट होगा। स्टैंडर्ड के साथ साथ इसमें एक और प्रो वेरिएंट की भी उम्मीद की जा सकती है जो कि 108 मेगापिक्सल प्राइमरी कैमरे के साथ आ सकती है। यह भी र्यूमर्स है, इसे अभी कंफर्म नहीं किया गया है। हो सकता है तो ये Redmi k40 के साथ ही लॉन्च कर दिया जाएगा Redmi k40 series के नाम से Redmi k40 Pro। Video अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें। हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑल पे कर लीजिए ताकि मैं कोई वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। चलिए अब आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।